grand rp में अगर घर, गाड़ी एंड बिजनेस से भी महंगी कोई चीज़ है ना, तो वो है कपड़े। क्योंकि यहाँ पे कुछ कुछ क्लोथिंग आइटम्स इतनी रेयर हैं कि वो 100 मिलियन, 150 मिलियन के पार भी चली जाती है। तो ऐसे में आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ क्लोथ्स की, किस टाइप के क्लोथ्स grand rp में मिलते हैं एंड आप उन्हें कैसे कैसे खरीद सकते हो। मैं सारे ऑप्शंस कवर करूंगा ताकि एक तरह से वीडियो एक क्लोथिंग गाइड ही बन जाए grand rp की। बाकी आपने अभी तक GTA 5 का one of the best role play server में खेलना शुरू नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पे क्लिक करो, जिस सर्वर पे खेलना चाहते हो सेलेक्ट करो, अकाउंट फ्री में रजिस्टर करो एंड लॉन्चर डाउनलोड करो, जिसके बाद आप खेलने आ सकते हो। सो बात आती है क्लोथ्स मैटर क्यों करता है grand rp में, तो सिंपल है यार, ये इमेज की बात है। पहले मेरे को लगता था कि भाई कपड़ों का क्या ही काम, बट जब आप grand rp में अपनी रेपुटेशन बिल्ड करोगे ना तो कहीं ना कहीं आपको कपड़ों से जज किया जाएगा। जैसे रियल लाइफ में होता है कि अगर आपने कपड़े बढ़िया पहने हैं तो लोग उससे ऑटोमेटिकली आपको काफी अमीर या फिर पावरफुल समझ लेंगे, भले ही सच्चाई कुछ और हो। बाकी यार अपने को भी अच्छा लगता है देखने में, because अगर आप लंबे टाइम तक एक सर्वर में हो एंड अपने करेक्टर को बिल्ड कर रहे हो तो अच्छे कपड़े देखकर अच्छा ही लगता है, लगता है कि भाई प्रोग्रेस कर रहे हो। स्टिल मैं कहूँगा कि यार बहुत ज़्यादा पैसे मत उड़ाना कपड़ों पे, एंड खासकर जीसी तो बिल्कुल भी नहीं, because भाई वैसे ही जीसी लिमिटेड मिलते हैं गेम में, अपडेट्स के टाइम ही मिलते होंगे आप लोग को। उसमें भी आप जीसी से खरीदे हुए कपड़े कभी बेच नहीं सकते या फिर ट्रांसफर नहीं कर सकते। और ऐसा 100% है कि भाई आप एक टाइम के बाद ना बोर हो जाओगे एक ही कपड़ों को देख देख कर। सो इसलिए जीसी से ना ही खरीदो तो अच्छा है। इन गेम करेंसी से आपने खरीदे होंगे तो एटलीस्ट आप उन्हें सेल तो कर सकते हो। बाकी आपकी मर्जी भाई, जैसा करना है वैसा करो। एंड आज की वीडियो में मैं सारी ऑप्शंस कवर कर लूंगा। सो सबसे लोएस्ट से शुरू करते हैं, जहां आती है चीप क्लोथिंग। एंड ये आपको किसी भी क्लोथिंग स्टोर में मिल जाएगी। मैप पे बहुत सारे क्लोथिंग स्टोर्स दिख जाएंगे आपको जहां आप चीप एंड अफोर्डेबल क्लोथ्स खरीद सकते हो। मेरे ओपिनियन में उसमें से मैक्सिमम बेकार ही दिखते हैं, बट अगर आप ढूंढने जाओगे तो कुछ ना कुछ अच्छे कॉम्बिनेशंस बना ही लोगे। इवन फैमिली के लिए भी हम लोग यहीं से क्लोथ्स लेते हैं, because हमें 500 1000 क्लोथ्स खरीदने पड़ते हैं, तो अफोर्डेबल वाला ऑप्शन ही लेना पड़ेगा। Then आते हैं थोड़े बेटर क्लोथ्स पे। इसके लिए आप एम प्रेस करो, शॉप में जाओ, then clothing, and वहां आपको दो शॉप्स लिखी दिख रही हैं, shop number 1 and shop number 2। इन पे क्लिक करते ही इनकी लोकेशन मार्क हो जाती है ऑन मैप एंड आप वहां पर जा सकते हो। वहां ई प्रेस करना है and then show me what you have पे। सो डिफरेंट पार्ट्स के अकॉर्डिंग डिफरेंट क्लोथ्स होंगे। जैसे आउटर वियर में ही आपको बहुत सारे क्लोथ्स दिख रहे हैं एंड ये दिखने में बहुत अच्छे हैं एक्चुअली। पहले आपको बता दूं कि यहाँ ना आप जीसी एंड करेंसी दोनों से क्लोथ्स खरीद सकते हो। सो आप पहले ही चूज कर लो कि इनके मनी से क्लोथ्स खरीद रहे हैं या फिर जीसी से। मैंने नोटिस किया कि इन गेम करेंसी में ऑप्शंस थोड़े से कम होते हैं, बट स्टिल वो अच्छे हैं एंड आपको 1-2 लाख में अच्छा कॉम्बिनेशन वाला आउटफिट मिल जाएगा। अदरवाइज जीसी आपके पास तो वो खर्च कर लो, आपकी मर्जी। Then आती है प्रीमियम कॉस्ट्यूम्स। इनके लिए ना अगेन आपको एम प्रेस करके शॉप में जाना है, then clothing and then आपको 5 डिफरेंट कॉस्ट्यूम्स दिख रही होंगी। ये एक तरह से क्रेट ओपन करना जैसा है, आपको जो कॉस्ट्यूम्स चाहिए उसके लिए आपको ओपन करना होगा एंड 6 जीसी की एक क्रेट है। इसमें आपकी कॉस्ट्यूम के डिफरेंट पार्ट्स हैं एंड साथ में कुछ कुछ करेंसी भी है। सो रैंडमली किसी के भी ऊपर आकर रुक जाएगा एंड वो आपको मिलेगा। बट वेट, अगर क्लोथिंग पे रुका तो उसका मतलब ये नहीं आपको मिल गया, because आप इन्वेंट्री खोलोगे ना तो वहां पर क्लोथिंग दिखेगी नहीं। ऐसा इसलिए है क्योंकि जब तक आप कोई भी कॉस्ट्यूम पूरी तरह से अनलॉक ना कर लो तब तक वो आपकी इन्वेंट्री में नहीं दिखेगा। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपको क्या चाहिए क्या नहीं। मे बी आपको कि भाई स्नो बॉर्डर कॉस्ट्यूम का बस आउटर वियर, पैंट्स एंड जूते मिल जाए बहुत है, बट ऐसा नहीं होगा। आपको नीचे वाले आइटम्स भी जबरदस्ती अनलॉक करने ही होंगे, जिसके लिए आपको बार बार क्रेट्स ओपन करनी पड़ेंगी। बस हाँ, ये आइटम्स रिपीट नहीं होते हैं एंड हमेशा क्लॉकवाइज ऑर्डर में ही अनलॉक होते हैं। अब मैंने सारी कॉस्ट्यूम्स तो नहीं बट 3 कर रखी है अनलॉक। स्नो बॉर्डर कॉस्ट्यूम मेरी 204 GC में निकल गई थी, मतलब मैंने इसे 34 टाइम्स ओपन किया होगा। Then Ninja costume मेरी 384 GC में अनलॉक हुई थी और एलिगेंट सूट अराउंड 128 GC में। अब जरूरी नहीं कि आपको भी सेम GC लगे, क्योंकि ये प्योर लक की बात है। हो सकता है कम GC में मिल जाए, हो सकता है ज़्यादा लग जाए, बट हाँ माना जाता है कि 300 से 400 GC में मिल ही जाता है। बाकी ये suit yellow and shake costume का मुझे कोई आइडिया नहीं, because मैंने इनको ओपन नहीं करा एंड ये लगता भी कुछ खास नहीं है। बाकी ये जो कॉस्ट्यूम जो बढ़िया लग रही है देखने में वो भले ही अच्छी हो भाई, बट हाँ GC की खरीदी हुई है, सो आप इन्हें ना ही ट्रांसफर कर सकते हो और ना ही सेल। अब बात करते हैं डिफरेंट टाइप की क्लोथिंग क्रेट्स की। तो आप सिंपल एम प्रेस करो, then shop, then prices and then for in game currency. यहाँ आपको कुछ क्लोथिंग क्रेट्स मिलेंगी जिनसे आपको 100% कुछ ना कुछ मिलता ही है। गाड़ी में तो क्या है ना, मे बी मिले मे बी ना मिले, मैक्सिमम टाइम बस पैसे मिलते हैं, बट क्लोथिंग क्रेट्स में 100% आपको क्लोथ्स मिलेंगे ही मिलेंगे। जैसे अगर आपको मास्क चाहिए तो ये 5000 की क्रेट खोल लो, आपको इनमें से कोई एक मास्क मिलेगा जो आप यूज कर सकते हो। हाई क्वालिटी के स्कार्फ चाहिए तो ये 1.5 लाख की क्रेट ओपन कर लो। बहुत तरह के ऑप्शन है एंड आपको कोई एक स्कार्फ मिल ही जाएगा रैंडमली। ऐसे ही shorts, T shirts and luxury shoes भी है। Then सबसे एक्सपेंसिव क्रेट है ये LV की क्रेट। इसमें आपको LV के कपड़े मिलते हैं, यानी कि लुई वुइटन। 10 मिलियन की एक क्रेट है एंड आपको एक ना एक कंफर्म्ड क्लोथिंग तो मिलेगी ही। एंड अगर आप इनकी प्रोबेबिलिटी भी देखो ना तो किसी की ज्यादा है एंड किसी की थोड़ी कम है। सो इनमें से भी जो आइटम सबसे रेयर होती है वो मार्केट में काफी महंगी सेल हो जाती है। बाकी इसकी 10 क्रेट्स खोलने पर आपको सिर्फ 1 लाख ही मिलते हैं, because इनमें यूजुअली लोगों का काम 1-2 क्रेट खोल के हो जाता है, बट ये भी ट्रांसफर किए नहीं जा सकते। इसके अलावा ऑक्शन पे भी काफी महंगे कपड़े आते हैं, मतलब वहां भी कोई प्रीमियम कपड़े या ब्रांडेड वॉचेस आती रहती हैं जो आप अपने आउटफिट के लिए ले सकते हो। एक और तरीका कपड़े पाने का ये है कि आप उन्हें खुद क्राफ्ट कर लो। I press करके टॉप राइट हैंड कॉर्नर में क्राफ्टिंग मेन्यू आता है, वहां आप क्लोथिंग पे क्लिक करो एंड लिखा आ जाएगा कि क्या क्या चाहिए आपको बनाने के लिए। ल्यूमिनस क्लोथ जो रात को चमकते हैं वो बनाने के लिए ल्यूमिनस स्टोन चाहिए रहता है एंड बाकी तो थ्रेड्स वगैरह भी क्लोथ्स बनाने के काम आते ही हैं। Then इस गेम के सबसे रेयर क्लोथ्स हैं LV top and LV bottom. इसके मिलने के बस दो तरीके हैं। एक है कि आप फैम वॉर जीतो एंड वहां आप टॉप पोजीशन हासिल कर लो, जिसके बाद फैमिली के लीडर को वो मिल जाता है एंड वो या तो खुद रख सकता है या फिर सेल कर देता है मार्केट में। दूसरा ऑप्शन है ऑक्शन एंड हर 3 महीने में सिर्फ एक बार आते हैं LV के कपड़े। इतनी रेयर होने की वजह से जो LV top और LV bottom black colour के होते हैं, व्हाइट कलर के होते हैं, भाई इनका प्राइस 150 से 200 मिलियन चला जाता है grand rp में। एंड यही है सबसे रेयर कपड़े यहाँ के। सो बस यार यही तरीके हैं जो मुझे याद आए क्लोथ्स पाने के इन grand rp. अब ऑब्वियसली आप बीच मार्केट से जाकर भी क्लोथ्स खरीद सकते हो जो प्लेयर सेल कर रहे होते हैं। इन सब के अलावा कोई और तरीका हो क्लोथ्स बाय करने का तो बताना कमेंट्स में। बाकी आपने अभी तक GTA 5 को one of the best role play server में खेलना शुरू नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पे क्लिक करो, जिस सर्वर पे खेलना चाहते हो सिलेक्ट करो, अकाउंट फ्री में रजिस्टर करो, then launcher download करो, जिसके बाद आप खेलने आ सकते हो। GC से आपको क्या क्या खरीदना चाहिए वो जानने के लिए लेफ्ट वीडियो देखो एंड grand rp कैसे खेलना शुरू कर रहे हो उसके लिए राइट वीडियो देखो। ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, जीटी गुरु चैनल को सब्सक्राइब करो और मिलूंगा नेक्स्ट टाइम। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।